जिला अधिवक्ता संघ दुर्ग के शपथ ग्रहण समारोह में वर्चुअल जुड़े मुख्यमंत्री। दुर्ग में बार एसोसिएशन का कक्ष रिनोवेट के साथ लाइब्रेरी भी अपडेट किए जाने की करी घोषणा।
जिला अधिवक्ता संघ का शपथ ग्रहण समारोह गुरुवार को जिला न्यायालय सभागार में हुआ, जिसे प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल वर्चुअल जुड़कर अधिवक्ताओं को शुभकामनाएँ दी। साथ ही नए आयाम के तहत अन्य सुविधाएँ बढ़ाए जाने की घोषणा की। साथ ही मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जिला अधिवक्ता संघ दुर्ग के कार्यक्रम में जूनियर अधिवक्ताओं की ट्रेनिंग से उन्हें फील्ड में काम करने में ज्यादा सुविधा होगी, इसके लिए विधि विभाग द्वारा कार्य योजनाएँ तैयार की जाएगी। उन्होंने कहा कि देखा गया है कि कानून की पढ़ाई करने के बाद जब जूनियर वकील न्यायालय आते हैं तो न्यायालय की कार्रवाई की पद्धति आदि का ज्ञान कम होने के कारण उन्हें आरंभिक रूप से काफी कठिनाइयाँ होती है। इसके निराकरण के लिए विधि विभाग द्वारा प्रशिक्षण की कार्य योजना बनाए जाने की बातें उन्होंने कही। मुख्यमंत्री ने कहा कि वकील के कार्य व्यापक होते हैं, उन्हें तहसीलदार, एसडीएम, कलेक्टर आदि के न्यायालयों में भी जाना होता है। निर्वाचन के दौरान भी अभ्यर्थी उनके संपर्क में आते हैं तथा अनेक तरह के डॉक्यूमेंट्स रखते हैं जिनका विधिक ज्ञान प्रत्याशियों को नहीं होता और वे वकीलों के पास आ जाया करते हैं। ऐसे में प्रशिक्षित वकील ज्यादा बेहतर तरीके से अपना कार्य कर पाएंगे। उल्लेखनीय है कि अपने संबोधन के दौरान जिला एवं सत्र न्यायाधीश राजेश श्रीवास्तव ने ये सुझाव दुर्ग जिला बार संघ के समक्ष रखा था। मुख्यमंत्री ने कहा कि ये सुझाव उपयोगी है और सभी जगहों पर होना चाहिए। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर अपने संबोधन में देश और प्रदेश में वकालत की परंपरा को भी सामने रखा। इस मौके पर जिला एवं सत्र न्यायाधीश राजेश श्रीवास्तव ने अपने संबोधन में कहा कि दुर्ग जिले में तेरह महीनों में सोलह हजार तीन सौ बाईस प्रकरण निराकरण किए गए हैं, जबकि इस अवधि में कोविड की वजह से कुछ समय न्यायालय बंद भी रहे। उन्होंने कहा कि इस बीच तीन नेशनल लोक अदालत हुई और इनमें भी अनेक प्रकरणों का निराकरण किया गया। इस मौके पर उन्होंने संघ के नौ पदाधिकारियों और छह कार्य समिति के सदस्यों को शपथ दिलाई। मुख्यमंत्री ने अपने संबोधन में दोनों मांगों को पूरा करने की घोषणा भी की है। ग्रैंड ACN न्यूज के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।